Hello and welcome to Question Adda. हम लोग एयरपोर्ट ट्रैफिक कंट्रोलर के प्रीवियस ईयर पेपर की एनालिसिस कर रहे हैं। उसमें हम लोगों ने उस सीरीज में 2015 के पेपर सॉल्व कर चुके हैं Physics एंड MATHEMATICS के। 2016 के भी Physics एंड MATHEMATICS हमारे सॉल्व हो चुके हैं हर Shift के। 2018 के Physics MATHEMATICS भी सॉल्व हो चुके हैं। तो इनके सारे Physics एंड MATHEMATICS हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। ओके, नेक्स्ट हम लोग 2021 की MATHEMATICS हम लोग ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं सारे Shift के, एंड 2022 की भी MATHEMATICS हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। ओके, ये आपको प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी ये सारी वीडियोज। अभी हम लोग जो टुक करने जा रहे हैं 2021 के जितने भी तीन Shift जो हुए थे उस तीन Shift के Physics के जितने भी क्वेश्चन थे 90 क्वेश्चंस, वो हम लोग करने जा रहे हैं। ओके, सो ये एग्ज़ाम 25 मार्च 2021 को हुई थी, ठीक है, और इसके Shift-1 की हम लोग सॉल्व करने जा रहे हैं। So the question, the first question is that that find the focal length of a convex lens. Find the, क्या निकालना है हमें, focal length of a convex lens of focal length 50 centimetre. एक कन्वेक्स लेंस है जिसका फोकल लेंथ 50 सेंटीमीटर है, in contact with a concave lens. अब कॉन्वेक्स लेंस और कॉन्केव लेंस दोनों कॉन्टैक्ट में है, और कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ जो है सो हमें 50 सेंटीमीटर दिया हुआ है और कॉन्केव लेंस का फोकल लेंथ हमें 40 सेंटीमीटर दिया हुआ है। Find the correct lens system, कौन सा लेंस होगा। नाउ अगर हम बात करें तो हम ये पता है कि this one is the concave lens, ये होता है कॉन्केव। अब क्या है, हमें पहले ही बता दिया गया है कि कॉन्वेक्स लेंस और ये दोनों ये है, और कॉन्वेक्स लेंस कैसा होता है, ऐसा। तो this is convex lens. Okay, now is saying, तो इसका जो पावर होगा, पहले हम लोग पावर निकालते हैं इसका, ठीक है। नाउ दोनों को ऐड करके, सो पावर जो होगा, अगर इक्विवेलेंट पी जो होगा वो क्या होगा, फर्स्ट वाले लेंस का प्लस सेकेंड वाले लेंस का पावर होता है। Now power जो होता है वन बाई एफ वन होता है, ये सबको पता है, वन बाई फोकल लेंथ होता है। Now what is F one, so F one हो गया फॉर कॉन्वेक्स लेंस, ओके, और एफ टू हो गया for concave lens. Now we can write one by कितने हैं, फिफ्टी सेंटीमीटर, तो फिफ्टी सेंटीमीटर है तो हम लोग इसको कन्वर्ट कर देते हैं। It's can we write zero point five metre.
माइनस, अब इसमें ना सबसे बड़ी जो चीज़ है वो साइन की है, है ना, तो 0.4, ये माइनस 0.4 मीटर होगा। What is the reason behind this? The reason behind this is that focus length जो है, अगर मैं हम लोग यहाँ बात करें, ठीक है, so we can write that the focus length of convex lens, convex lens is always positive, positive, and focus length of, ठीक है, focus length of concave lens is always negative. आप याद रख सकते हो इस चीज़ को, ठीक है। Now when we solve this question, तो ये क्या हो जाएगा? ओके, सो इसको मीटर में कन्वर्ट करने की ऐसी कोई ज़रूरत भी नहीं है, तो हम ऐसा नहीं भी कर सकते हैं। सो सीधे हम डायरेक्ट ऐसा लिख सकते हैं वन बाई फिफ्टी, क्योंकि हमारा आंसर जो है सेंटीमीटर में दिया हुआ है, तो one by fifty plus one by minus forty. Now इसको अगर हम सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, फिफ्टी एंड फोर्टी का LCM it's two hundred and fifty into four minus it's a five, so minus one by two hundred is resultant focal length. So जो रिजल्टेंट फोकल लेंथ हो गया एफ, वो क्या हो गया, जो दोनों लेंस के कंबाइंड वाला जो फोकल लेंथ हो गया, हो गया minus two hundred centimetre. Now minus two hundred centimetre ये हो गया। नाउ ये चूंकि माइनस है, ठीक है, since focus length is negative, तो इसका क्या मतलब हुआ कि the combination focal length is minus. So इस माइनस का जो सिग्निफिकेंस क्या हो गया, लिख सकते हैं हम कि since focal length is negative the combination, combination कौन सा, जो कॉन्वेक्स और कॉन्वेक्स कॉन्केव लेंस का कॉम्बिनेशन है वो क्या हो जाएगा, निगेटिव है तो डाइवर्जिंग, निगेटिव है तो डाइवर्जिंग, है ना, is diverging, diverging, ठीक है। नाउ अगर ये यहाँ पे फोकल लेंथ अगर पॉजिटिव होता तो ये हो जाता कन्वर्जिंग। तो इस टाइप के अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आप अब इसको सॉल्व कर चुके हैं, कर पाएंगे, क्योंकि हम लोग इस तरह के क्वेश्चन पहले सॉल्व कर लिए हैं। So the answer is 200 centimetre and diverging lens. Hope आपको ये समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि find the electric field inside Electric field outside the cylinder a distance r from the axis using Gauss law. If a long and straight wire is surrounded by a hollow metal cylinder whose axis coincides with that of the wire, the wire has a charge per unit length of lambda and the cylinder has a net charge per unit length of 2 lambda. बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब अगर हम बात करें सिलेंडर का, तो आपको कुछ फार्मूला याद होनी चाहिए इसमें, तो आपके लिए आसान हो जाएगा, क्योंकि इट्स वेरी डिफिकल्ट कि solve each and every question. Formula derive करके अगर सॉल्व करेंगे तो it took a lots of time. Okay, so इस पॉइंट पी पे, ठीक है, आर, ठीक है ना, तो जो अगर हम इसको इलेक्ट्रिक फील्ड ई वन माने इसमें, तो इसकी जो फार्मूला होती है वो होती है two lambda plus by two pi epsilon naught R. Okay, और अगर सिंपल सी एक वायर हो, ठीक है, तो उसकी अगर बात करें पी डिस्टेंस पे, ठीक है, तो ई टू की वैल्यू, let us assume इसको इलेक्ट्रिक फील्ड ई टू मानते हैं, ठीक है, तो ये lambda by two pi epsilon naught R, और ये दोनों आउट आउटवर्ड्स होगा। तो अगर रिजल्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो it's E one plus E two which is three lambda by two pi epsilon naught R, and ये आउटवर्ड होगा। Okay, so three lambda by two pi epsilon naught radially outward. So this is the answer. Okay, simple सा क्वेश्चन था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे हमने टू लैम्डा क्यों लिखा है? ये टू लैम्डा इसलिए लिखे हैं कि बिकॉज यहाँ पे दिए हुआ है कि सिलेंडर की जो चार्ज पर यूनिट लेंथ है वो टू लैम्डा है और वायर की जो है सो लैम्डा है, सो वायर का हमने लैम्डा लिखा है और ये फॉर्मूला होता है, तो you have to remember this formula क्योंकि I am not going to derive this formula. Okay, next question है हमारा कि body cools from 70 degree Celsius to 40 degree Celsius in 5 minute. Calculate the time it takes to cool from 50 degree Celsius to 20 degree Celsius. The temperature of the surrounding is 10 degree Celsius. बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि एक बॉडी है वो कूल होता है सात सेवेंटी डिग्री से 40 डिग्री, मतलब 30 डिग्री जो होता है वो 5 मिनट में हो जाता है। Now he is asking that the calculate the time it takes to cool from 50 degree से 20 डिग्री होने में कितना टाइम लगेगा। एंड ऑल्सो इन्होंने कहा है कि सराउंडिंग टेम्परेचर जो है वो 10 डिग्री सेल्सियस है। तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। तो इसके फार्मूला हमें पता होगा कि if Temperature of a body changes from T1 to T2 in time small change dt, तो ये जो होता है dt by rate of change क्या हो जाएगा, dt by dt is equal to k t minus T0. Okay, now what is the T naught? T naught is the surrounding temperature. Now change in temperature अगर बात कर रहे हैं dt, तो हम क्या लिख सकते हैं, T1 minus T2, और ये dt जो स्मॉल जिस टाइम में हो रहा है t is equal to k, और जो ये t होगा तो उसको t average, so t, t जो है यहाँ पे t which is t average which is T1 plus T2 by 2. So we can write T1 plus T2 by 2 minus T0 which is a surrounding temperature. तो हमें सब कुछ यहाँ पे सारी वैल्यू दी हुई है, तो यहाँ से हमें k की वैल्यू निकल जाएगी। Okay okay, so let's solve T1 minus T2, तो 70 minus 40, okay, 70 minus 40 which is 30 by time 5 minutes, क्योंकि मिनट में आंसर दिए हुआ है तो हम ऐसे करते हैं। K की वैल्यू 70 and 40, 1 1 10 by 2, it's a 55, और सराउंडिंग टेम्परेचर क्या दिया हुआ है 10, so it's a 6 is equal to K into 45, so K is equal to 6 by 45. Okay, so 3 2 जा 6 and 3 15, so 2 by 15 is the value of K. Now what is the value of uh, calculated time it takes to cool from 50 degree Celsius to 20 degree. Now we have T1 की वैल्यू कितनी है 50, हम लोग जस्ट इस फार्मूला का ही यूज करेंगे। T1 की वैल्यू कितनी है 50, और 50 से कितना होना है हमें 20, तो 50 माइनस 20 बाई टी हमें पता नहीं कितना टाइम में कूल हो रहा है, K की वैल्यू हमें पता चल गया 15। Okay, that's a constant, and 50 plus 20 70 by 2 it's a 35 minus surrounding temperature is 10. Now 30 by T, 2 by 15 into 35 minus 10, it's a 25. Now we can say 5 3 ja and 5 5 ja. Now what is the value of T? T की वैल्यू जो होगी 30 by Thirty into three by five into two, so ninety by ten which is nine. और चूँकि हमने सारी मिनट में रखी थी तो nine minute. Okay, so the answer is nine minute. तो अगर आपको ये फॉर्मूला पता होगा तो न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग से ये क्वेश्चन बना सकते थे। तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान था, अगर आपको फॉर्मूला पता होगा आप फॉर्मूला नोट डाउन कर लीजिए, इस टाइप के क्वेश्चन अगर आगे भी आएंगे तो आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। ओके, सो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, an object of mass five K G is sliding with a constant velocity of twelve metre per second. Okay, now the velocity is twelve metre per second, the mass is five K G on a frictionless horizontal table. Horizontal table. The force required to keep the object moving with the same velocity is. Okay, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन। अब आप सोचिए कि ये क्वेश्चन बनाने में आपको टाइम लगेगा, नहीं, बहुत ही आसान क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि ये क्वेश्चन पढ़ोगे आप तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि इस क्वेश्चन में करना क्या है। He is saying that then object of mass five K G sliding with a constant velocity twelve metre per second on a frictionless horizontal table. तो फ्रिक्शनलेस है तो तो फिर रुकेगा ही नहीं। So the force required to keep the object moving with the same velocity, वो सेम वेलोसिटी में चलेगा अगर फ्रिक्शनलेस है, बिकॉज कोई भी बॉडी जो है अगर स्लाइड कर रहा है कोई ऑब्जेक्ट तो तभी रुकता है जो थोड़ा बहुत फ्रिक्शन होता है या कोई एक्सटर्नल फोर्स होता है। तो इसमें कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, नो एक्सटर्नल फोर्स, इवन जो फ्रिक्शन है वो भी नहीं है। तो क्या हो जाएगा हमारा फोर्स, क्या होगा, ये वैसे ही चलता रहेगा, तो हमें कोई ऐसा एक्स्ट्रा फोर्स, अगर ये फ्रिक्शनलेस है तो हमें कोई फोर्स लगाना नहीं होगा, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट अगर स्लाइड कर रहा है, ठीक है, अगर सेम वेलोसिटी से कोई सी टेबल है, ओके, ये कोई टेबल है, अगर यहाँ पे स्लाइड कर रहा है खुद से, अगर 12 मीटर पर सेकेंड से है और वो फ्रिक्शनलेस है क्योंकि फ्रिक्शन के कारण रुकता है, तो सेम रखने के लिए हमें किसी भी फोर्स की ज़रूरत नहीं होगी। ओके, सो फ्रिक्शनलेस है। So this is the answer. बहुत ही आसान क्वेश्चन था, क्वेश्चन कोई भी फोर्स की ज़रूरत नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि गैल्वेनोमीटर कॉइल्स है resistance 20 ohm. Okay, that's means resistance of RG galvanometer coil and the meter shows full scale of deflection for a current of 2 milliampere. How will you convert the meter into an ammeter of range 0 to 6 ampere? बहुत ही आसान क्वेश्चन है। नाउ अगर आपको फॉर्मूला पता होगा तो ये क्वेश्चन आसान हो जाएगी। So this is the formula जो आप नोट डाउन करेंगे। सो वैल्यू ऑफ शंट कितना रेजिस्टेंस का लगाना है वो is equal to shunt I G, that means full scale deflection current in the galvanometer, I is the current to be measured, G resistance of galvanometer. Okay, so इस पे फार्मूला पे आप बस वैल्यू पुट कीजिए। सो हमें क्या दिया हुआ है, गैल्वेनोमीटर कॉइल का रेजिस्टेंस 20 ओम दिया हुआ है and the meter shows the full scale deflection for a current of 2 milli ampere. Okay, तो full scale deflection 2 milli ampere दिया हुआ है। सो आई जी की जो वैल्यू है, आई जी की वैल्यू वो कितना दे दिया, 2 मिली एम्पियर। तो ये काम तो हो गया 2 milli ampere. Okay, now is saying the what is the resistance of galvanometer. So resistance of galvanometer कितना है, 20 ohm. So what is the value of resistance of galvanometer, it's a 20 ohm. कोई दिक्कत? नाउ फुल स्केल हो गया। Now how will you convert the meter into an ammeter of range 0 to 6 ampere? So let's solve this question. So value put करते हैं हम लोग। क्या करना है हमें, galvanometer coil has a resistance, तो आई जी की वैल्यू कितनी हो गई, फुल डिफ्लेक्शन में कितना है, 2 मिली एम्पियर। सो हम इसको सबको 10 to the power minus three ampere, ठीक है, into G which is galvanometer coil has resistance हो गया तो 20 ओम, ओके, डिवाइड बाई। अब हमें क्या करना है कि what is the value of I here. So I की जो वैल्यू है करंट टू बी मेजर, क्या करंट हमें मेजर करना है, तो हमें 6 एम्पियर मेजर करना है, ठीक है, 0 टू 6 एम्पियर करना है। तो 6 एम्पियर माइनस, अब ये एम्पियर में है तो इसको भी कर लेते हैं, 2 into ten to the power minus three ampere. अब हम इसको सॉल्व करते हैं तो हमारा ये क्या आएगा, ठीक है, यहाँ पे हो जाएगा हमारा 40 and forty divide by thousand, so one by ten, so zero point zero four. नीचे क्या हो जाएगा, 6 माइनस टू बाई थाउजेंड, अगर हम लोग इसको करेंगे तो ये 5.998 आएगा। So 5.998 and 0.04 divide by 5.998 अगर हम करते हैं तो ये हमारी वैल्यू देती है 6.66 into ten to the power minus three, which is six point six six milli ohm, क्योंकि सब टेन टू पावर माइनस थ्री है और शंट रेजिस्टेंस होता है। नाउ तो ये हो गया 6 पॉइंट, तो नो दो ऑप्शन तो ऐसे ही हमारा कैंसिल हो गया। ओके, नाउ इस दोनों में है तो शंट रेजिस्टेंस रजिस्टर है। अब हमें ये चीज़ याद रखना है कि when whenever we have to convert a galvanometer को आमीटर में कन्वर्ट करना है तो सीरीज में लगाएंगे, और जब अपोजिट करना होगा तो पैरेलल में लगाएंगे। तो अगर ये भी सिंपल सी अगर हमें पता होता कि गैल्वेनोमीटर को आमीटर में जी को ए में करना है तो क्या करना है, और आमीटर को गैल्वेनोमीटर करना है तो पैरेलल में करते हैं। तो यहाँ गैल्वेनोमीटर को आमीटर में कन्वर्ट करना है तो हम यहाँ पे सीरीज में लगाएंगे, ठीक है। और एस आमीटर को अगर गैल्वेनोमीटर में करना होता तो रेजिस्टेंस को पैरेलल में लगाते हैं, ठीक है, ठीक है, गैल्वेनोमीटर के पैरेलल में। तो ये चीज़ अगर आपको पता होता, ये आपको अगर पता होगा तो भी दो ऑप्शन ऐसे ही कैंसिल होकर के आपके एक आंसर आ जाते हैं। So this is the answer, six point six milli ohm shunt resistor to be connected in series with the galvanometer. Okay, hope आपको ये समझ में आएगा। ये फॉर्मूला आप नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इस पे और भी क्वेश्चन पूछे हुए हैं आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि one electric field is given is fourteen and one is given eighteen. Okay, now he is saying कि what will be the charge density, what will be the charge density on the plane in SI unit. ठीक है, the electric field on two sides of a large charge plate is shown in the above figure. So E naught is the permittivity of free space in SI unit. ठीक है, now electric field जो होता है, so we can write here that the electric field of a charge plate, charged plate is equal to sigma by two epsilon. Okay, so अगर हम लोग इसमें बात कर रहे हैं कि E2 इधर है, E1 भी इधर है, है ना। So electric field due to this plate, इस प्लेट के कारण जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इधर होगा। Okay, now external electric field जो होगा वो ऐसे होगा। सो एक्सटर्नल ई नॉट को मान लेते हैं एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड। ओके, ठीक है। नाउ यहां से क्या हो जाएगा कि can I write E zero minus E is equal to E one, ठीक है, और E zero E naught plus E is equal to E two. Now what is E? E is the electric field due to this plate.
समझ में आ रहा है कि what will be the charge density on the plate, plate पे चार्ज डेंसिटी क्या है। The electric field on two sides of a large charge plate is shown in the above figure. मतलब दोनों साइड एक इवन इधर है इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, इधर इलेक्ट्रिक फील्ड क्या है, और हम लोगों ने एक्सटर्नल ई नॉट माना है और ई जो है वो electric field due to this plate. तो can I write E zero minus E is equal to E one and E zero plus E is equal to E two. Okay, so E one क्या है हमारा 14 और ई टू क्या है हमारा 18, और ई क्या होता है आपको पता है प्लेट का sigma by two epsilon naught, ये तो फॉर्मूला हमने लिख दिया है। ओके, नाउ अगर तो सिग्मा की value electric field of a charge plate this. Now when we solve this two equation, that's E naught minus E is equal to 14 and E naught plus E is equal to 18, हम इसको सॉल्व करेंगे तो two E naught is equal to 22, तो E naught external electric field 16 volt per metre and E की वैल्यू क्या आ जाएगी 2 वोल्ट पर मीटर। नाउ जब ऐसा आ जाता है, ठीक है, तो अब हमारा electric field of a charge plate हमने क्या इसको एज्यूम किया है E. So E is equal to sigma by two epsilon naught and what is the sigma? Sigma is the charge density on the plate. Now so sigma is equal to E into two epsilon naught. जो हमारा मेन वर्क था वो ई की वैल्यू निकालना, ठीक है। So what is the value of E? 2 into two epsilon naught. So can I write this is the 4 epsilon naught. Okay, so this is the 4 epsilon naught. So this is the answer. So 4 epsilon naught is the answer. थोड़ा सा इसमें समझना था कि हमें कुछ कंसिडर करना था एंड उससे ई की वैल्यू निकालनी थी इलेक्ट्रिक फील्ड की due to this plate, and then फिर आपको ये पता, ये फॉर्मूला तो आपको पता ही होना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, क्या point charge Q is located on the axis of a disc of radius r at a distance n from the plane of the disc as shown in below figure. Find the value of r if 1 by 4th of the electric flux from the charge passes through the disc. Only 1 by 4th pass कर रहा है। नाउ इस क्वेश्चन में हम लोग क्या कर सकते हैं? So, uh, so, uh, this is a good question and, uh, uh, we knew that ये क्वेश्चन अगर आपको बहुत ज़्यादा ही कॉन्सेप्ट नहीं होगा तो uh, नहीं बन पाएगा। So we know that the concept of solid angle, solid angle, so so we know that solid angle Subtended by the disc क्या होता है हमारा, two pi one minus cos theta. ये तो आपको पता होना चाहिए ना। फ्लक्स क्या होता है, फ्लक्स तो आपको पता होता है कि phi total is equal to Q by epsilon naught. Now अगर हमें बोल रहा है कि फ्लक्स थ्रू डिस्क, ठीक है, जिसकी सॉलिड एंगल ये है, so flux through disc having solid angle, सारे से तो पास करेगा नहीं, है ना, two pi one minus cos theta. So so phi of अगर टोटल में तो ये हो जाएगा, लेकिन अगर सिर्फ डिस्क से पास करने का बात करें तो जितना एंगल होगा उतना ही पास करेगा। So can I write two pi one minus cos theta Q by epsilon naught, four pi epsilon naught. Okay, now total ये एंगल आ रहा है कितने में, फोर पाई में, ठीक है। So now can I write phi of disc is one minus cos theta into Q by two epsilon naught. Okay, now अब हमें क्या बोल रहा है कि फाई जो डिस्क का है वो वन बाई फोर्थ है फाई टोटल के। तो हम क्या कर सकते हैं, तो दोनों को कंपेयर करेंगे। सो डिस्क का वन बाई फोर ये है, ठीक है, तो फाई टोटल क्या है, okay, so writing one minus cos theta Q by two epsilon naught is equal to one by four into Q epsilon. Epsilon naught cut गया, क्यू क्यू कट गया, टू से टू टाइम में। So one minus cos theta is equal to one by two. So cos theta is equal to one by two. Now theta is equal to sixty. Now जब थीटा की वैल्यू कितना हो गया, सिक्सटी हो गया। सो इस फिगर में अगर हमारा ये एंगल जो है वो हो गया सिक्सटी डिग्री, ठीक है। So this is the radius, ये यहाँ से यहाँ तक का रेडियस हो जाएगा, ठीक है, और this is the B. So what is R by B, tan theta is equal to perpendicular by base. Okay, so R by B is equal to tan 60 degree. So R by B is equal to, तो हमें एंगल निकालना था सबसे ज़्यादा ज़रूरी जो था, so R is equal to root three B, this is the answer. अब इस क्वेश्चन में सबसे ज़्यादा जो क्या था कि बहुत ही बेसिक चीज़ें ये थी कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स फ्लक्स हमको डिस्क का कैसे निकालते हैं। तो हमें ये अगर फार्मूला पता होगा कि एक एंगल है तो उसके अकॉर्डिंग हम निकाल सकते थे कि अगर हमें पता होता था कि इसका एंगल क्या होता है, सॉलिड एंगल का फार्मूला क्या होता है, तो डिस्क जो सॉलिड एंगल को सबटेंड करता है, ठीक है ना, वो है two pi one minus cos theta. यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं है। नाउ अब जो फ्लक्स होगा, ये जो टोटल जो होगा वो थ्रू पूरे एंगल के थ्रू, तो थ्रू फोर पाई, ठीक है, तो थ्रू फोर पाई होगा टोटल। तो अगर फ्लक्स सिर्फ डिस्क के थ्रू करेंगे तो क्या हो जाएगा, जितना two pi one minus cos theta by four pi हो जाएगा, ठीक है। कि मतलब जो एंगल है, जैसे मान लीजिए कि हंड्रेड में एंगल में कुछ और हो रहा है तो दस में क्या होगा, ठीक है, तो वन बाई टेन उसका हो जाएगा। तो उसी तरह हमने टोटल जो फ्लक्स है वो सॉलिड एंगल फोर पाई में है और ये सॉलिड एंगल है तो इसलिए हम लोग we are considering four pi, okay. तो अगर डिस्क के थ्रू करेंगे तो इतना two pi one minus cos theta by four pi, so and Q by epsilon तो रहेगा ही, इतना पार्ट है, ठीक है। That's means कि two pi into one minus cos theta by epsilon naught by four pi into phi total. Basically ये था कि फाई टोटल का इतना भाग, ओके। होप आपको ये समझ में आया होगा। अगर आपको सॉलिड एंगल का और इसका डिस्क पे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो no now you can solve. Hope आपको समझ में आया होगा। Next question, next question, an alpha particle with kinetic energy 20 mega electron volt is heading towards a stationary nucleus of atomic number 50. Compute the distance of closest approach. ये क्वेश्चन पूछा गया है तो इसको हम लोग सॉल्व करते हैं। Now it is given that the kinetic energy is equal to 20 into ten to the power six electron volt. और इस इलेक्ट्रॉन वोल्ट को अगर हम जूल में कन्वर्ट करें तो क्या कर सकते हैं, 20 into ten to the power six into one point six into ten to the power minus nineteen which is thirty two into ten to the power minus three joule. ये तो कन्वर्ट कर दिया। Now he is saying that कि देखो अल्फा पार्टिकल है तो अल्फा पार्टिकल जो होता है उसकी क्या होती है, टू अल्फा फोर, ठीक है। Now the closest distance of approach कब होगा, So what is the Q? Charge क्या हो जाएगा? 2 इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इसके 2 इलेक्ट्रॉन होते हैं अल्फा पार्टिकल के। Now he is saying the closest approach. तो क्लोजेस्ट अप्रोच जो होगा, क्लोजेस्ट डिस्टेंस ऑफ अप्रोच कब होगा? When the whole kinetic energy, whole kinetic energy will be converted into potential energy. Now क्या है kinetic energy? 1 by 4 pi kinetic energy equal to into Q1 into Q2 by R square, और हमें R की वैल्यू निकालनी है। Now what is the value of Q1 and what is the value of Q2? तो Q1 की जो वैल्यू होगी क्या हो जाएगी? एक वैल्यू हो जाएगी 2 इलेक्ट्रॉन अल्फा पार्टिकल का और एक हो जाएगा ZE. ZE that's means यहाँ पे दिया हुआ है 50 electron, so 2E into 15 electron. Okay, okay, so what is the kinetic energy here? 32 into 10 to the power minus, okay, so it's a 13, okay, minus 13 is equal to 1 by 4 pi epsilon की वैल्यू कितनी होती है? So, uh, it's, uh, 9 into 10 to the power 9, okay, 9 into 10 to the power 9 mm-hmm. Into Q1 की वैल्यू कितनी है? 2 into 1.6 into 10 to the power minus 19 का square into 50 by R square. Now we have to find the value of R, ठीक है, क्लोजेस्ट डिस्टेंस। तो हम इसको कैसे कर सकते हैं? पहले तो 1.6 into 1.6 into 2 into 9 into 50, पहले वो सबको ये मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो 2 into 50 into 9, 9 18, 900, ठीक है। So which is equal to 2304, so 2304. Now 10 to the power 9 into 10 to the power minus 38 by r square और 32 into 10 to the power minus 13. So r square is equal to 2304 into 9 minus 38 into 10 to the power minus 29, ठीक है, by 32 into 10 to the power minus 13, which is equal to 2304 into 10 to the power minus 29 into 10 to the power 13 divide by 32, ठीक है।
नाउ क्या हो जाएगा, 29 minus 13 which is 16, 10 to the power minus 16, और 2304 डिवाइड बाई अगर 32 करते हैं तो आता है 72 into ten to the power minus sixteen metre. ठीक है, तो we can write 7.2 into ten to the power minus fifteen metre. तो इसको हम लोग 7.2 एफ एम फेरोमीटर लिख सकते हैं। So the answer is 7 point. बहुत ही आसान था, ठीक है, सिंपल सा क्वेश्चन था कि क्लोजेस्ट डिस्टेंस अप्रोच कब होगा, तो क्लोजेस्ट अप्रोच तभी होगा जब kinetic energy convert into potential energy. Kinetic energy हमें दिए हुआ है वैल्यू, हमने लिख लिया, एंड then फिर पोटेंशियल हम इलेक्ट्रॉन वोल्ट में भी इसको छोड़ सकते थे, तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाता, but it's up to you, जैसे भी सॉल्व करना है। और पोटेंशियल एनर्जी हमारा ये हो जाएगा जो इस दोनों के बीच डिस्टेंस होगी, half one by four pi epsilon naught Q one into Q two by R square. Now Q one for all is alpha particle के लिए तो टू ई हो जाए, टू इलेक्ट्रॉन, और न्यूक्लियस चूँकि फिफ्टी एटॉमिक नंबर है तो फिफ्टी जे डी होता है, ठीक है, तो fifty. Okay, so good question. Next, use use radio waves to transmit voice communication in the ultra high frequency band. क्या यूज करता है? F M, A M, T V waves और सेलुलर फोन्स। तो एफ एम जो है सो वी एच एफ यूज करता है, यह हमें लोगों को पता होनी चाहिए। And the basic question that's the this is the cellular phone जो कि हमें रेडियो वेव्स को यूज करता है to transmit voice communication in U H F, ठीक है, ultra high frequency band. Okay, next question, a plane is in level flight at constant speed and each of its two wings has an area 20 meter square. If the speed of the air is 198 km per hour over the lower wing and 270 km hour per hour per upper wing, determine the plane's mass. Air density हमें बताया गया है कि 1 kg पर मीटर क्यूब आपको रखना है। नाउ ये जो क्वेश्चन है बर्नौलीज इक्वेशन पे क्वेश्चन है, एंड this is the ये जो प्लेन का है, है ना, ये बर्नौलीज इक्वेशन पे है, तो ये आपको पता होनी चाहिए बर्नौलीज इक्वेशन, ये हमने uh, दे दिया है, you can get this in the PDF. Okay, so what is the Bernoulli's equation क्या कहता है कि P plus half rho V square plus rho G H is equal to constant, जो ये है, ठीक है। Now he saying कि हमें क्या क्या दिया हुआ है, जो वी एल की वैल्यू है वो दिया हुआ है, ठीक है, सी दिस, ठीक है।
कांस्टेंट है। Now what is the value of area? Two wings has an area of 20 metre square और स्पीड ऑफ एयर दिए हुआ है, ठीक है, it's a 198 kilometre per hour and lower wing में तो वेलोसिटी ऑफ लोअर विंग लिख लूँ, और वेलोसिटी ऑफ अपर विंग में हमें दिया हुआ है 270 किलोमीटर पर आवर। इसको हम अगर कन्वर्ट करते हैं तो ये हो जाएगा 55 मीटर पर सेकेंड और ये हो जाएगा 75 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। नाउ हम इसमें क्या कर सकते हैं, हमें डेंसिटी की वैल्यू दी हुई है, यहाँ पे डेंसिटी क्या दिया हुआ है 1 केजी पर मीटर क्यूब, ठीक है। रो की वैल्यू है, ये सारी वैल्यू हमारा वी एल की वैल्यू है, वी यू की वैल्यू है। Now how can we solve this question? Now what is the area, area of the wing of the plane क्या हो गया, area of the wing of plane two, दो विंग का two into twenty, so it's a forty metre square, ठीक है। स्पीड ऑफ द एयर हो गया, डेंसिटी हमें है। Now pressure over lower wing, तो let us assume कि प्रेशर ओवर लोअर विंग को हम लोग लिखते हैं प्रेशर ओवर लोअर विंग, ठीक है। So pressure over lower wing wing और pressure over upper wing, pressure over upper wing, ठीक है। Now what is the, तो इसको अगर हम सॉल्व करते हैं, चलो ये फॉर्मूला का ही यूज करनी है हमें, but let's do this. Now what is the force, यहाँ पे देखिए फोर्स क्या है, फोर्स है change in pressure into area. Now हमें प्रेशर कैसे निकालें, यहाँ पे इसी फार्मूला से हम लोग बात करेंगे। सो फोर्स क्या होगा, जो हमें पूछ रहा है कि पहले हम फोर्स निकाल देते हैं, ठीक है। Force, now what is the force, the change in pressure into area. Now what is the change in pressure, so P1 minus P2 is equal to half of rho V2 square minus V1 square. So इसको आप अगर हम लोअर अपर में रखें तो lower minus upper, okay, lower wing minus upper wing and upper wing minus lower wing, ये वेलोसिटी है। नाउ ये सारी वैल्यू हमें दी हुई है, ठीक है। सो इसी की वैल्यू हम निकाल लेते हैं।
इसको डेल पी मान के और इसकी वैल्यू निकालते हैं। तो कैसे निकालेंगे, हाफ और रो कितनी दी हुई है वन, और वी इसका स्क्वायर क्या होगा टू सेवेंटी, नहीं हमने इसको मीटर में कन्वर्ट कर दिया था, सेवेंटी फाइव का square minus, so we can write here one into seventy five का स्क्वायर माइनस यहाँ पे क्या हो जाएगा फिफ्टी फाइव का स्क्वायर। तो इसको हम सॉल्व करेंगे तो half into seven A square minus B square, तो सेवेंटी फाइव प्लस फिफ्टी फाइव, तो seventy plus five plus fifty five which is one thirty, और into seventy five minus fifty five it's twenty, so two ten. So ये जो प्रेशर हो गया वो थर्टीन हंड्रेड प्रेशर हमारा इसका हो गया। नाउ चेंज इन प्रेशर जो हो गया वो थर्टीन हंड्रेड हो गया। नाउ अगर हम बात करें कि फोर्स की बात करें तो फोर्स हमने, हम जानते हैं कि यहाँ पे है change in pressure into A. So change in pressure कितना हो गया थर्टीन हंड्रेड और एरिया कितना हो गया फोर्टी, फोर्टी स्क्वायर मीटर। सो ये कितना हो गया फिफ्टी टू थाउजेंड न्यूटन, ये हो गया। नाउ हमें क्या निकालना है मास। तो मास क्या होता है force F is equal to M G M A और ए इज एक्सेलेरेशन, तो acceleration due to gravity G, तो we can say F is equal to M G. Now so force by gravity, now force कितना है फिफ्टी टू थाउजेंड न्यूटन। अगर हम इसको ग्रेविटी नाइन पॉइंट एट करते हैं, हम इसको टेन भी कर सकते हैं बट हम इसको नाइन करते हैं, नाइन पॉइंट एट करके देखते हैं। Now five fifty two thousand divide nine point eight which is equal to fifty three five three zero six point one. So five three zero six point one K G is the answer. तो ये क्वेश्चन अगर आपको बर्नौलीज थ्योरम पता होगा तो ये क्वेश्चन बना सकते हो। So you can get this PDF from the Telegram. Okay, so this is the answer, else you can note down. So this is the thing, ये टॉप बॉटम करके दिया हुआ है, ओके ना, ये डायग्राम। तो ये हमारा क्वेश्चन था। Next question, a little candle 4.5 centimetre in size is located at 30 centimetre in front of concave mirror of radius of curvature, R की वैल्यू दी हुई है 42 centimetre. Find the distance from the mirror should screen be located in order to obtain sharp image आने के लिए हमें इसको कहाँ पे रखना पड़ेगा। नाउ यहाँ पे अगर हम मिरर फार्मूला की बात करें, मिरर फार्मूला क्या होता है? मिरर फार्मूला जो होता है कि one by V plus one by U is equal to one by F and the focal distance is equal to the half of the radius of curvature. Now it is given that the U is equal to, जो ऑब्जेक्ट का है लिटिल कैंडल रखा हुआ है वो कहाँ पे रखा हुआ है, okay, so this is a concave mirror.
Now this is the pole and this is C. Okay, now अगर हम बात करें तो let us assume कि find the in front of concave mirror 4.5 centimetre की यहाँ पे कुछ रखी हुई है, ठीक है। ओके, नाउ जो लेफ्ट साइड ऑफ मिरर होता है, अब साइन की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, यू की वैल्यू कितनी है 30 सेंटीमीटर, और ये जो वैल्यू है रेडियस ऑफ कर्वेचर, इसकी हाफ होती है फोकल डिस्टेंस, तो ये दिए हुआ है 42 सेंटीमीटर। नाउ जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम इसमें आती है कि आपको साइन की प्रॉब्लम आती है, तो लेफ्ट साइड ऑफ मिरर जितनी भी चीज़ें होंगी, ठीक है, लेफ्ट साइड ऑफ मिरर जो होगी वो नेगेटिव होगी, साइन उनका नेगेटिव होगा, और राइट साइड ऑफ मिरर जो होगा, राइट साइड ऑफ मिरर वो होगा, उसकी साइज उसकी जो होगी वो पॉजिटिव होगी, ठीक है। एक और चीज़ है कि जो फोकल लेंथ होती है, focal length of concave mirror, concave mirror, lens का और मिरर का आप साइन का एक ये चीज़ एक जगह लिस्ट बना लीजिए, नेगेटिव होता है और कॉन्वेक्स का जो होता है वो पॉजिटिव होता है। लेंस और मिरर का एक जगह आप इसको बना सकते हैं। नाउ हम लोग इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो अब हमें चूंकि आर की वैल्यू दी हुई है तो फोकल एफ क्या हो गया, so F is equal to 21 centimetre, और चूंकि ये कॉन्वेक्स मिरर है, कॉन्केव मिरर है, तो कॉन्केव मिरर में ये माइनस होगा, so focal length is equal to minus twenty one centimetre. Now what is the value of U, U is equal to 30 centimetre, और आप देख रहे हो कि मिरर के लेफ्ट में है और लेफ्ट साइड ऑफ मिरर में नेगेटिव होता है। ओके ओके, सो हमने क्या किया कि एफ इज इक्वल टू, तो इसको माइनस ट्वेंटी वन सेंटीमीटर हमने बता दिया कि क्यों इसको माइनस ट्वेंटी वन लिखेंगे, क्योंकि कॉन्केव मिरर में फोकल लेंथ नेगेटिव होता है, और यू की वैल्यू चूंकि left side of a mirror जो भी साइन होता है वो नेगेटिव होता है, और हमारा कैंडल जो है वो लेफ्ट साइड में है, इन फ्रंट है, तो यू की वैल्यू भी माइनस थर्टी सेंटीमीटर हो जाएगा। Now what is the value, जो जो हमारी प्रतिबिंब की इमेज की दूरी होगी वही हमारा शार्प इमेज वहीं पे बनेगा। So can I write one by V minus one by thirty is equal to minus one by twenty one. So one by V is equal to one by thirty minus one by twenty one. Now it's a two one zero, so seven minus okay ten, which is minus ten by minus three by two one zero, which is minus one by seventy. तो फोकल लेंथ जो वी होगी वो माइनस सेवेंटी है सेंटीमीटर। तो यहाँ तो हमें पूछा ही नहीं कि कहाँ पे किस साइड में है। अगर ये नेगेटिव पूछता तो हम लोग बोलते कि साइड ऑफ मिरर में ये रखना चाहिए, आ, जो है शार्प इमेज के लिए mirror should screen located in और डिस्टेंस फ्रॉम द मिरर कितना होगा, ठीक है, तो वो हम लोग यहाँ पे लिख सकते थे। बट यहाँ पे ऐसा कुछ पूछा नहीं, हमें सिर्फ डिस्टेंस पूछा है, तो हम सीधे 70 सेंटीमीटर। अगर उसके बाद पूछता कि निगेटिव है, लेफ्ट रखेंगे राइट राइट रखेंगे, तो उसके बाद हम लोग वैसा कर सकते थे। बट यहाँ पे जो क्वेश्चन है वो सिंपल सा है, one by v, let me check, one by u, u की value minus thirty, minus twenty one, so minus one twenty, okay, so this is the 70 centimetre is the answer. Next question है हमारा कि what is the relevant equation of if object is at origin and velocity is v zero v naught is equal to I plus j. Okay, now हमने जो हमारा फॉर्मूला है फिगर में देख लीजिए, प्रोजेक्टाइल मोशन में अगर ऐसा कुछ होता है तो हमारा ये है जो कि y is equal to y is equal to x tan theta minus g by g by two u square cos square theta. आपको याद रखना पड़ेगा प्रोजेक्टाइल मोशन का जो ये फॉर्मूला है वो आपको याद रखना होगा। T is equal to two u sine theta, r is equal to u square sine two theta g. अगर थीटा की वैल्यू मैक्सिमम होगी तो यू स्क्वायर बाई जी सीधे हो जाएगा। हाइट जो होगी, मैक्सिमम हाइट जो होगी u square by two g होगी, ठीक है, ये हाइट होता है। और अगर मैक्सिमम हाइट की बात करें तो u square by two g हो जाएगा। रेंज है u square sine two theta by g, but अगर मैक्सिमम रेंज की बात करेंगे तो r is equal to u square by g, ठीक है। टाइम का भी वही है टू you by जी, अगर normal two u sine theta by g है, बट मैक्सिमम की बात करेंगे। So now this is the y is equal to x tan theta minus g by two u square cos square theta. What they ask, they are asking that what is the relevant equation of object at origin and the velocity v naught is equal to I plus j. So v naught is equal to I plus j, तो इसका अगर हम मैग्नीट्यूड निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड जो हो जाएगा वो हो जाएगा root two and tan theta क्या हो जाएगा pi by four, that's means forty five degree. Now x क्या हो जाएगा, x root two cos forty five degree, okay, and x is equal to root two cos forty five degree. Now ऐसा होगा diagram, this is the forty five degree और this is the v naught, ठीक है। तो ऐसा है v naught cos forty five degree, okay. इसको अगर लिखाएंगे तो क्या लिखेंगे, v naught cos forty five degree. V naught की वैल्यू कितनी है, रूट टू कॉस फोर्टी फाइव की one by root two, so this is the one.
Now what is the relevant equation? Okay, so now uh, just put the value of in this equation. So uh, can I write y is equal to x tan 45 degree? Okay, कहाँ से आया 45? यहाँ से। ओके, सो इससे हम लोग बात करते हैं। So tan x tan 45 degree minus g की जगह पे 10 रख देते हैं। Okay, x square by two v naught square, v naught की इसकी वैल्यू कितनी है? We not की वैल्यू रूट टू है, तो रूट टू का स्क्वायर हम टू लिख देते हैं सीधे। Okay, and again cos square 45। Now x ये ऐसे ही छोड़ देते हैं, ठीक है, एक्स ऐसे छोड़ते हैं। Okay, now x is equal to हमारा क्या था, u t cos theta. So यहाँ पे x की वैल्यू क्या हो जाएगी, v naught t cos 45 degree. Now can I write root two t into one by root two which is t. So x की value t. Okay, now y की वैल्यू उसी तरह निकालेंगे। Y की value y is equal to v naught क्या हो जाएगा, root two t into sine forty five one by root two, ठीक है। Okay, minus half into ten into t का square. So t, what is the value of t? So t square ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो टू से फाइव टाइम में root two root two cancel, that's means can I write t minus five t square. So y is equal to t minus five t square और x is equal to t. इसमें वैल्यू रखने से कोई मतलब नहीं है, उसी से आ जाएगा, इसी से। सो x, आपको ये फॉर्मूला याद रखनी पड़ेगी। So x is equal to t और y is equal to t minus five t square हमारे पास आ गया। नाउ हम अगर एक्स वाई की जगह पे टी ऐसे ऐड करते हैं तो फिर क्या होगा, ठीक है। ओके, सो आंसर इसमें से शायद कोई सही नहीं है, because अगर आर की वैल्यू हम लिखें तो हमारा ये हो जाएगा X I plus Y J, तो इसमें से कोई नहीं ऑप्शन है। So this is the process जैसे कि आप सॉल्व कर सकते हो। Though this option is given in the answer key by ATC. Okay, uh, so the next question, uh, so light with an energy flux 18 watt per centimeter square falls on a non-reflecting surface at normal incidence If the surface has an area of 20 centimeter square, find total momentum delivered for complete absorption during 30 minute time span. बहुत ही आसान क्वेश्चन है कि it is given that the energy flux जो है, एनर्जी फ्लक्स क्या है, एनर्जी फ्लक्स क्या दिया हुआ है, 18 वाट पर centimetre square. Now energy flux अगर हमें दिया हुआ है तो पावर क्या हो जाएगा, power energy flux into area. So energy 1800 गुने एरिया कितने हैं, 20 सेंटीमीटर, तो ये 18, ये 3600 वाट हो गया, ठीक है, 36,000 वाट। नाउ अब क्या पूछ रहा है कि हमारा मोमेंटम, सो मोमेंटम जो होता है P is equal to क्या हो जाएगा, E बाई C, और E क्या होता है, power into T by C. Okay, so power कितना है 36,000 और T कितना है 30 मिनट, उसको हम लोग 1800 सेकेंड लिख सकते हैं। Now by C कितना हो गया, 3 into ten to the power eight, ठीक है। तो ये 8 से तो ये 3 और ये 2 5, तो ये 3 बचा। अब 36 into eighteen divide by 3, ये कितना होता है, 216 into ten to the power minus three. Okay okay, so I did some mistake somewhere. Energy flux is not a 1800 centimeter, it's a 18 centimeter square. So it's a not 18 into 2, it's a 360. So 360, okay, तो 360 तीन गया तो यहाँ पे 5 बचे, तो ये माइनस फाइव होगा। So we can write 2.16 into ten to the power minus three K G meter per second. मैं अभी यूनिट पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूँ, द रीजन बिहाइंड दिस कि हम ऑब्जेक्टिव सॉल्व कर रहे हैं तो यूनिट में नहीं लिख रहा हूँ, बाकी कन्वर्सन में यूनिट आपको ध्यान रखने हैं। So this is the answer. Okay, formula याद होनी चाहिए, क्वेश्चन बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा given figure, so velocity time graph दिया हुआ है, ball of mass two five fifty gram rolling on a rolling on a concrete floor, compute the acceleration and the frictional force of the floor on the floor on the ball. अच्छी क्वेश्चन है, इसको देखते हैं हम लोग।
नाउ ये वी और टी का ग्राफ दिया हुआ है, सो वेलोसिटी और टाइम की ग्राफ होगी तो ये एक्सेलरेशन देगा, ठीक है। नाउ मास की वैल्यू हमें दिया है 250 ग्राम एंड फ्रिक्शन जो है अगर बात करें, फ्रिक्शन क्या हो जाएगा, फ्रिक्शन फोर्स जो हो जाएगा, force F is equal to M A. So इसको 0.25 K G into acceleration क्या हो जाएगा, माइनस टेन। अच्छा, एक्सेलेरेशन पहले निकाल के दिखा देता हूँ मैं कि एक्सेलेरेशन जो होगा वो होगा स्लोप, हमने देखा है this one is the, so slope क्या हो जाएगा, zero minus eighty, okay, velocity by time, zero से एट सेकेंड, सो जीरो से, सो एट से eight minus zero, so minus ten metre per second square. So minus ten यहाँ मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या हो जाएगा, माइनस टू पॉइंट फाइव, ठीक है, newton, this is the, so minus two point five newton का एक ही है, so this is the, so one is only. And so what is the frictional force of the floor rolling, compute the acceleration the frictional force. So this question is also wrong. Okay, so the acceleration is minus ten meter per second square और यहाँ पे तो आई थिंक कोई भी क्वेश्चन इसमें आंसर सही नहीं है, because we got the acceleration is minus ten meter per second square and the frictional force is minus two point five newton. Okay, so इसके फोर्स सही है और इसके एक्सेलेरेशन सही है। So this is the correct answer. ATC in answer key, their answer key gave that answer, but uh, um, in the final answer key uh, they changed the, this answer. So this is the real answer. Okay, next question. So a particle of 15 kg is moving in a constant acceleration 3 meter per second square starting from rest. Find the momentum and velocity as per the following. अब इसमें आप, मैं एक निकाल के दिखा देता हूँ, उससे आप सारे वैल्यू निकाल सकते हो। So it is given here that the mass is 15 kg, acceleration is 3 meter per second square, initial velocity is 0. So from v is equal to u plus at, ठीक है, तीन फार्मूला है, v square is equal to u square plus 2as, s is equal to u2 plus half a t square, ठीक है, इन फार्मूला के बेस पे हम लोग वैल्यू निकाल सकते हैं। नाउ अगर हम फर्स्ट बात करें time is equal to 0.5 second, so when the t is equal to 0.5 second, ठीक है, so now what is the value of v, v is equal to u zero है plus a ए इन थ्री है, ए कितना है तीन मीटर पर सेकेंड और टी की वैल्यू कितनी है zero point five. So it's a one point, so v velocity क्या हो गया one point five metre per second. तो एक तो वेलोसिटी हमें निकालने के लिए बोल रहा है, तो हर सारे फॉर्मूला सब, सब में हम ये लगा सकते हैं। अगर यहाँ पे one point five into three तो ये फोर पॉइंट फाइव हो जाएगा, ये टू इंटू थ्री सिक्स हो जाएगा और ये नाइन हो जाएगा, ठीक है, और ये वन पॉइंट फाइव, ठीक है। एक्सेलेरेशन से बस v is equal to velocity. तो अगर हम इसको ऑप्शन चूज करें, ठीक है, तो क्या हो सकता है, ऑप्शन अगर हम चूज करें तो क्या होगा, six, one point five, four point five, six और nine, one point four, okay. So ये वन टू थ्री फोर एक ऑप्शन है, ये दूसरा ऑप्शन है, ये तीसरा ऑप्शन है, ये फोर्थ ऑप्शन है। तो अगर हम इसमें बात करें तो वन पॉइंट फोर है, फोर पॉइंट फाइव फाइव है, सिक्स पॉइंट फाइव है, जो कि नहीं होगा, सिक्स होना चाहिए। यहाँ पे अगर फर्स्ट में बात करें तो वन पॉइंट, इसमें तो सब है, ठीक है, इसमें भी सब है, नहीं इसमें सेवन है, तो ये भी नहीं होगा आंसर। नाउ वन पॉइंट फाइव, तो दो ऐसे ऑप्शन है जिसमें ऐसा है, तो किसी एक की हम लोग क्या करते हैं, पी निकाल लेते हैं, ठीक है ना, momentum. So P is equal to M V, so what is the value of mass, it's a fifteen और ये वन पॉइंट फाइव, सो कितना हो जाएगा fifteen into one point five which is twenty two point five. Now तो वन एक का ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव हो गया। अब अगर हम फोर पॉइंट फाइव इंटू फिफ्टीन करते हैं तो कितना हो जाता है हमारा सिक्सटी सेवन पॉइंट फाइव। फिर अगर हम अगर सिक्स इंटू करते हैं तो हो जाएगा नाइन्टी, और अगर नाइन इंटू फिफ्टीन करते हैं तो one hundred and thirty five. Okay, so the answer is this one, this is the answer, this is the right answer. Okay, बहुत ही आसान क्वेश्चन था, फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि a parallel plate capacitor made of a circular plate each of radius r is equal to six centimetre has a capacitance C is equal to hundred picofarad. The capacitor is connected to two thirty volt AC supply with an angular frequency three twenty radian per second. What is the RMS value of conduction current? So he is asking the RMS value of conduction current. So let's solve this question. So R की वैल्यू जो दी है वो है सिक्स सेंटीमीटर, C की वैल्यू जो है हंड्रेड पिकोफैराड है, ठीक है, और वोल्टेज कितनी है टू थर्टी वोल्ट, एंड डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है omega which is three twenty radian per second. Now I जो होती है वो V by V is equal to I R, ठीक है। So I is equal to V by R, तो ऑन that concept ये जो हो गया ये कैपेसिटी का ये हो गया। और एक्सी की वैल्यू हम लोग जानते हैं वन बाई ओमेगा सी, ठीक है, क्योंकि हम लोग पता है कि इंडक्टेंस का जो रेजिस्टेंस होता है वो होता है ओमेगा एल। नाउ इसमें हम अगर वैल्यू रखते हैं वी ओमेगा सी हो जाता है। सो वी कितनी है, वेलोसिटी we, we कितनी है, वी, ओके, एंड ओमेगा कितनी है, सो ओमेगा की वैल्यू कितनी है 320, और कैपेसिटेंस की क्या है, it's a hundred into ten to power minus twelve. Okay, so अच्छा वोल्टेज तो मैंने लिखा ही नहीं, 230। ओके, सो अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं so we got, we get seven three six into ten to the power four into ten to power minus twelve. So we can write seven thirty six into ten to the power minus eight. और आंसर लाने के लिए हम लोग ऐसा करेंगे seven point three six into ten to the power, इसको माइनस सिक्स लिख सकते हैं। So can I write seven point three six micro ampere is the current. So this is the answer. अगर आपको ये पता होगा तो आप इसको सॉल्व आराम से कर सकते थे, अगर ये फॉर्मूला पता होगा तो। कैपेसिटर के लिए V is equal to I R ही होता है, बट वहाँ पे कैपेसिटर का रेजिस्टेंस जो होता है कंडक्टेंस वो एक्स सी होता है। Next question, which of the following statement is correct regarding the locus of point on the plane where the potential has a value 0 if two electric charge Q and minus Q are placed at a distance 6 meter apart on a horizontal plane. Now electric potential around a point क्या होता है ये आपको पता होनी चाहिए। So at any point around a point charge the electric potential जो होता है V is equal to K Q by R सीधे, ठीक है, ठीक है। तो इन्फिनिटी पे जो है पोटेंशियल क्या होता है वो जीरो होता है। At infinity its value is zero. Now they are asking, okay, so we knew this formula K Q by R, okay. So ये जो इलेक्ट्रिक पोटेंशियल की होती है। अब अगर इस क्वेश्चन को हमें सॉल्व करना है तो let us assume कि uh, एक पॉइंट कोई ले लेते हैं हम लोग पी एक्स वाई, ठीक है, जनरल पॉइंट किसी को एक्स एक्स वाई ले लेते हैं। नाउ अगर पोटेंशियल अगर हम बात करें, पोटेंशियल let us assume, तो टू इलेक्ट्रिक चार्ज है क्यू और distance six metre apart on a horizontal plane. तो हम लोग ऐसा मान लेते हैं कि ये जो क्यू है वो जीरो जीरो पे है और ये माइनस टू क्यू चार्ज जो है वो कितना सिक्स मीटर अपार्ट है, तो सिक्स जीरो पे है, ठीक है। Now potential at this point क्या हो जाएगा, इस पॉइंट पे पोटेंशियल अगर निकालना है तो क्या लिखेंगे, यहाँ से हम लोग कैलकुलेट करते हैं। तो इसकी पोटेंशियल और इस दोनों इस इसके थ्रू इसके लिए पोटेंशियल, मतलब that's means कि एट पी क्यू के कारण जो पोटेंशियल होगा और माइनस टू क्यू के कारण पोटेंशियल होगा, उसको हम लोग एक दोनों को ठीक है, ठीक है, जो ऐड कर देते हैं नाउ दोनों का, ठीक है, तो क्या हो जाएगा के क्यू, पहले तो होगा के क्यू और बाई एक्स माइनस जीरो का होल स्क्वायर डिस्टेंस फार्मूला से, और वाई माइनस जीरो का होल स्क्वायर प्लस, ठीक है, माइनस टू के क्यू, ये फार्मूला हम लोग को पता है, from this formula I am writing this root x minus six का स्क्वायर प्लस वाई माइनस जीरो का स्क्वायर। नाउ यहाँ पे क्या किया है कि regarding locus of point on this plane where the potential has a value zero, so zero potential के लिए इस दोनों को हम लोग जीरो कर देते हैं। Now when we solve this question, when we solve this, तो के हमारा कैंसिल हो जाता है, के क्यू ये जीरो है इधर, तो दोनों कॉमन लेकर के अगर डिवाइड कर देंगे तो कैंसिल हो जाएगा। तो बेसिकली हमारा जो बचता है यहाँ पे वो ये बचता है कि x माइनस सिक्स का, और ये भी कैंसिल हो जाएगा और सिर्फ माइनस टू यहाँ बचेगा। So what we can do, okay, so हम इसको इसको हम थोड़ा सा नीचे लेके आते हैं, ठीक है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, so can I write k q by x square plus y square is equal to two k q by x minus six का स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, ठीक है। तो के क्यू के क्यू कट गया। अब ये एक्स माइनस सिक्स का एक्स माइनस सिक्स का whole square plus y square is equal to root under x square plus y square. Now squaring both the sides, x minus six, okay, so एक दो हमारा यहाँ पे भी है, सो एक्स माइनस सिक्स का square plus y square is equal to four. ये सब जितनी भी क्वेश्चंस हैं इसको एग्जामिनेशन में छोड़ने में ज़्यादा अच्छा है क्योंकि ये लेंदी प्रोसेस है। So x square plus thirty six minus twelve x plus y square, अगर आप पहले ऐसे क्वेश्चन देखे हुए हो तब तो आप सॉल्व कर सकते हो, अगर आप पहले इस ऐसे टाइप के क्वेश्चन नहीं देखे हो तो it's very difficult to solve this question. Okay, now what I am going to do is it's a three x square plus three y square, minus twelve इधर गया तो क्या हो गया ट्वेल्व एक्स, ठीक है, और ये plus thirty six minus thirty six is equal to zero. Now ये थ्री को हमें जो इस चूंकि x square plus y square plus four x common ले लिया हमने, minus twelve is equal to zero, this is the equation of a circle. अगर आपको ये पहले कभी इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व किए होंगे तो आप इसको जल्दी सॉल्व कर लोगे, ये वन और टू मिनट लगेगा इसको सॉल्व करने में। Now this is the equation of circle. Now this is the equation, तो वी न्यू that कि इक्वेशन ऑफ सर्किल क्या है, x square plus y square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero अगर होता है तो ऐसे अगर इक्वेशन होता है तो सेंटर क्या होती है, minus g and minus f. तो यहाँ पे तो वाई वाला कोई टर्म ही नहीं है, तो यहाँ क्या सेंटर होगा, माइनस जी, तो माइनस जी क्या हो जाएगा, टू इंटू टू, तो माइनस टू और ये जीरो, तो जो हमारा सेंटर होगा माइनस टू जीरो होगा, ठीक है। सो रेडियस, और इसकी जो रेडियस होती है वो रेडियस होती है G square plus F square minus C. So अगर हमें यहाँ रेडियस भी पूछेगा तो हम ऐसे कैसे क्या कर सकते हैं, G square which is minus two का स्क्वायर, एफ स्क्वायर जीरो, और माइनस सी अगर बात करेंगे तो माइनस सी में कितना है, it's a twelve, so minus minus plus twelve, तो फोर और twelve sixteen, so R is four, ठीक है। तो रेडियस हो जाएगी फोर मीटर। तो अब हमारा जो क्वेश्चन पूछा है सो देखिए, the locus of a point is circle with radius four metre and centre minus two zero. So this is the answer and this is the process. So हमने फॉर्मूला भी लिख दिया, कॉन्सेप्ट भी लिख दिया, and this is the solution. Next question जो हमारा है कि hydraulic lift use to raise a car of mass two thousand K G. The area of cross section of piston on which the car is placed is 375 centimeter square. What pressure the smaller piston has to bear if bigger piston is 2 meter higher than the smaller piston? The density of oil used in the lift is 800 kg per meter cube and gravity G जो है वो 9.8 meter per second square. Now we have to solve this question. अब इसमें जो है ये इस टाइप की है, ये डायग्राम देख करके आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या है कि this one is the force one और यहाँ से ये कार को उठा रहा है और ये जो लिक्विड है जिसकी ग्रेविटी हमें दी हुई है, इसको यहाँ से प्रेशर डालते हैं तो इस लिक्विड के प्रेशर से ये ऊपर उठता है। नाउ ये है डायग्राम, इसमें आपको ज़्यादा समझ में आया होगा। सो, ठीक है, तो मास हमें दे दिया, इस कार का जो मास है वो हमें दे दिया 2000 K G and the area of cross section piston which the car is placed, इसकी जो एरिया है तो ये ए टू माना है इसको, तो what is the value of A two, A two की जो वैल्यू है वो है 375 सेंटीमीटर स्क्वायर। नाउ ठीक है, इसको मीटर में कन्वर्ट कर सकते हैं, 375 into ten to the power minus four metre square. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। Now what pressure the smaller piston has to bear if bigger piston is two metre higher than the small, that's means कि ये smaller piston is bear if bigger piston is two metre higher than the smaller piston, ठीक है। और इसमें तो ऐसे ही दिया हुआ, इसमें ओके टू मीटर हायर है क्या इससे, okay so this distance is two metre. Now ठीक है, आ, इसमें नीचे दिए हुआ ऊपर दिए हुआ है, दैट्स वो उससे कोई मैटर नहीं करता है। सो नाउ हम इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। सो मास दिया हुआ है, area of cross section G की वैल्यू दी हुआ है। सो नाउ फोर्स क्या होगा, सो फोर्स इधर क्या होगा, बराबर weight of car, weight of car. So bigger piston पे जो फोर्स होगा दैट्स मीन्स कि F2 अगर बात करें तो force on bigger piston क्या होगा, M G. So 2000 into 9.8 कितना हो जाएगा, ये 19,600। Now what is the pressure? Pressure is force by area, तो 90 ये न्यूटन होगा, I am not writing, 1900 by area कितना है 375 into ten to the power minus four. तो इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो 19600 divide by 375। So I am using calculator, but examination में कैलकुलेटर अलाउ नहीं है। So its value is 5.22 into ten to the power five two two into ten to power five pascal. ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा प्रेशर इधर। नाउ अगर हमें बता रहा है कि प्रेशर 2 मीटर बिलो, क्यों भाई 2 मीटर बिलो क्यों? क्योंकि ही is saying that कि pressure, what pressure the smaller piston has to bear if bigger piston is, अगर ऐसा हो कि bigger piston is 2 metre higher, अभी है नहीं, अगर ये बिगर पिस्टन 2 मीटर हाई होगा स्मॉलर पिस्टन से तो क्या होगा? तो कुछ नहीं है, 2 मीटर बिलो अगर बात करेंगे तो क्या लिखेंगे हम लोग, पी नॉट, क्योंकि वो लिक्विड के कारण होगा, is equal to 2 metre below क्या हो जाएगा, sorry, so I am writing here, okay, so below this is the P zero plus rho G N H. Now P naught की वैल्यू कितनी है, 5.22 इंटू, अगर आप इसको आ, थोड़ी ब्रेन भी लगाते तब भी ये क्वेश्चन बन सकता था, सिर्फ इस वैल्यू को निकालने से भी आप अनुमान लगा सकते थे कि 5.22 से थोड़ा ज़्यादा होगा, तो 5.22 ऑप्शन में होगा नहीं और बहुत इतना भी ज़्यादा नहीं होगा। सो अगर आप थोड़ा ब्रेन भी लगाते तो आप इस ऑप्शन को लिख सकते हैं, but I am going to solve this. So rho की वैल्यू है 800 के जी पर मीटर स्क्वायर है, into 9.8 into 2 metre. So the answer is 5.37 into ten to the power 5 pascal. So this is the answer. अगर आपको ये पता होगा ये फॉर्मूला, और इसमें बहुत सारी फार्मूला ज़रूरत नहीं थी, आपको प्रेशर का पता होना चाहिए कि फोर्स बाई एरिया होता है और फोर्स होता है मास इनटू ग्रेविटी, तो उससे भी ये क्वेश्चन एक हद तक बन सकता था। तो क्वेश्चन जब भी आप देखते हो तो जितना आप समझ सकते हो उतनी चीज़ें आपको करनी चाहिए कि if he is asking pressure तो आप निकाल के देखो तो सही, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि what will be the electric field intensity at the point P due to a short dipole if the dipole is placed in air और वैक्यूम। इसमें क्या होता है, ये बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, इसका आप फॉर्मूला याद रखिए। अगर ये डाइपोल है मतलब एक माइनस क्यू है और एक क्यू है, नाउ अगर ये डिस्टेंस टू एल है, ठीक है, यहाँ पे एक पॉइंट है जिससे कि हमें पूछ रहा है कि इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी क्या होगा। नाउ पी जो होता है डाइपोल मोमेंट, वो क्यू इंटू टू एल जो डिस्टेंस होता है वो होता है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को अगर इलेक्ट्रिक फील्ड बात करें तो क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड बात करें तो E प्लस क्यू चार्ज के कारण क्या इलेक्ट्रिक फील्ड होगा और minus E minus Q field के चार्ज के कारण क्या होगा, वो उससे हम निकालेंगे। और यहाँ से अगर हम निकालेंगे तो P by four pi epsilon naught R cube होगा। तो अगर हम इसको सॉल्व करें, ठीक है, ये डिस्टेंस are होगा, ठीक है ना। तो अगर हम लोग इसको सॉल्व करें तो हमारा आंसर आ जाएगा ई की value two P by four pi. आप फॉर्मूला भी याद रख सकते हो इसका, या अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हैं तो you can solve this also. So two P by four pi epsilon naught R cube. Okay, so which one is the answer? So the first one is the answer. Hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुछ फार्मूला भी याद रखिए कि इट्स नॉट पॉसिबल कि हम सारे डिराइव करें। ऑलरेडी फॉर थर्टी क्वेश्चन समझाने में uh, दो घंटे के आसपास लग जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा का circular coil of wire consisting of 500 turns each of radius 6 centimetre carries a current 0.30. Find the magnitude of magnetic field B at the center of at the center of the coil. तो मैग्नेटिक फील्ड हमें पूछा जा रहा है। सो, B क्या होती है, magnetic field which is mu naught by four pi. अब ये फॉर्मूला है, N is the number of turn, N I by R. Now mu naught की वैल्यू, ठीक है, क्या होगी, and four pi into ten to the power minus seven by four pi. So I am writing some mistakes, I am doing some mistake. Okay, so यहाँ पे टू पाई हम लिखेंगे ही लिखेंगे, पाँच सौ टर्म है, टर्न है वो भी लिखेंगे, और जीरो पॉइंट थ्री जीरो करंट है वो भी लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद हमारा जो रेडियस है वो सिक्स है, तो हम इसको six into ten to the power minus two भी लिखेंगे और इसको फिर सॉल्व करके देखेंगे कि हमारा क्या आंसर आ रहा है। So that's the value of this one. So I am solving this and so I am using two into three point one four into five hundred into zero point three. Okay, so this is 942 divided by 6, which is 157. 157. So it's uh, I did some mistake somewhere. I did some mistake, any mistake anywhere?
Two pi N I and this one, this one, ठीक है, ठीक है। सो आई थिंक इसमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, इस क्वेश्चन में कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, ये क्वेश्चन गलत है। So the answer is one point five seven into ten to the power minus three, ten to the power minus three tesla, ये आंसर होगा। वैसे आपके जो इसमें ATC ने जो आंसर की दिया था उसमें ये आंसर दिया था जो कि पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, ये होता है सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड। हमने पिछले कुछ वीडियो में इसको डिराइव भी किया है, ठीक है, रिपीटेड क्वेश्चन है, बस डाटा चेंज है। Next question, what is the period of revolution T of charge minus Q one if a particle of mass m carrying a charge minus q1 starts moving around a fixed charge q2 along a circular path of radius r. So he is asking about the period of now, now uh, period of revolution. जैसे कि he is asking, this is the thing कि यहाँ पे एक Q2 है और इसके चारों तरफ ये Q1 घूम रहा है और इस दोनों के बीच की डिस्टेंस जो है सो R है। तो अब ये फोर्स इधर लगेगा, फोर्स F, ठीक है, यहाँ तक तो कोई दिक्कत नहीं। So now what is the F is equal to K Q two Q one by R square, और ये इक्वल टू हो जाएगा M V square by R के। सर्कुलर मोशन आपने पढ़ा होगा। Now what is the V square? V square is equal to K Q one Q two by M R. Okay, एक आर आर कैंसिल हो जाएगा यहाँ से, ठीक है। So now V is equal to root under K की वैल्यू कितनी होती है, one by four pi epsilon naught होती है, और Q one Q two by M R. Now T की वैल्यू जो होती है, जो टाइम पीरियड होती है, पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन जो होती है, वो two pi R by V होती है। So two pi R by root under one by four pi epsilon naught. बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इसको आप आराम से बना सकते थे, Q one M R. Now इसको हम सबको अगर हम एक में रखें तो कैन आई राइट, ऐसा कर सकते हैं क्या, इसको भी हम लिख देते हैं इसके अंदर में four pi square R square, two pi R को अंदर रखने के लिए हमने ऐसा किया है। Not four pi और ये इसको हम लोग one by four pi epsilon naught into Q one Q two by M R. Now इसको अगर हम ऊपर ले जाते हैं तो हो जाता है sixteen pi Q epsilon naught R Q M by Q one Q two in the root. So T की वैल्यू ये हो जाती है। Now sixteen pi Q epsilon naught R Q Q one Q two. So sixteen pi Q epsilon naught M R Q Q one Q two, ये होगा नहीं एक वाला, sixteen pi Q. So this is the A जो होगा इसका आंसर। बहुत ही आसान क्वेश्चन था। Next question.
A block of surface area 0.2 meter square is placed on a frictionless horizontal surface of 0.22 mm thick uniform layer of liquid. On applying a constant horizontal force 0.010 kgf on the block, it begins to move with a constant speed 0.075 meter per second. Calculate the coefficient of viscosity of the liquid. So velocity 0.075 meter per second. F force कितना है 0.010 और kgf है, इसको हम लोग 10 ग्रेविटेशन से मल्टीप्लाई करते हैं, 1 kg is equal to force, तो जी न्यूटन कर देंगे तो 9.8 या 10 से आप मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। और ये जो वेट ऐसा लिखा हुआ है के जी एफ, तो ये क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ कि वेट ऑफ अ के जी, एक के जी वेट अंडर स्टैंडर्ड ग्रेविटी, ठीक है। तो आप 9.8 भी ले सकते हो, बट हम आसान से सॉल्व, आसानी से सॉल्व करने के लिए इन तीनों में, चारों में डिफरेंस बहुत बड़ ज़्यादा है, तो हम लोग 10 भी ले सकते हैं, तो हमारा आंसर आ जाएगा। Now what is the area, it's a 0.2 metre square and height is 0.2 into ten to the power minus three metre. Now we knew that the viscosity क्या होगा, विस्कोसिटी वाला जो फॉर्मूला है A D V by D X, ठीक है। Now he is asking coefficient of viscosity. Now force की वैल्यू जो है 0.01, अच्छा 10 से पहले मल्टीप्लाई ही कर देते हैं, तो 10 से मल्टीप्लाई किए तो क्या हो जाएगा 0.1 is equal to eta, area 0.2, V की वैल्यू 0.075 और नीचे 0.2 into ten to the power minus three. Now इसको अगर हम सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा 0.2 into 0.075 divide by 0.2, so it's a 0.075। Okay, so 0.2 से 0.2 तो कैंसिल हो गया, तो ये 0.75 बचा। सो then ईटा की जो कोएफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी की हो जाएगी वो क्या हो जाएगी 0.1 divide by 0.075 into ten to the power minus three. So 0.1 divide, ये अगर हम करते हैं 0.1 divide 0.075 which is equal to 1.33 into ten to the power minus three, ये पास्कल इंटू सेकेंड होती है, ठीक है। So 1.33 into ten to the power, so this is the answer. तो ये अगर फॉर्मूला आपको पता होता तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ठीक है। Next question, which of the following physical quantity belong to dimension M L T minus two और ए माइनस थ्री। ये जो आ, किसकी है ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है।
सो, अगर हम इसको सॉल्व करें तो इसको क्या किया जा सकता है, हमारे पास है M L T minus two और A minus two. So M L T minus two जो होता है वो होता है फोर्स का, क्योंकि force is equal to mass into acceleration. Mass का एम और एक्सलेशन जो होता है, velocity is L T minus one. Okay, मैं इसको अगर पूरी तरह से सॉल्व करना चाहूँ तो क्या हो जाएगा, लेंथ का क्या हो जाएगा, लेंथ या डिस्टेंस का हो जाएगा एल, टाइम का हो जाएगा क्या T. So length by time अगर हम बात करें तो velocity, so length by time क्या हो जाएगा एल टी माइनस वन। अब एक्सलेशन क्या हो जाता है V by T, so L T minus one by T, so L T minus two हो गया। And force is equal to mass into acceleration, तो M into L T minus two हो गया। And here it is given that force by force, ठीक है, फोर्स बाई ए स्क्वायर है, ठीक है, तो फोर्स बाई ए स्क्वायर, तो ऐसा ए आ, में कौन सा होगा, ठीक है। सो फोर्स एरिया नहीं है ये, ये है हमारा करंट है, ठीक है। नाउ अब इसमें मैग्नेटिक है, टोर्जन कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फील्ड है, तो मैग्नेटिक फील्ड बहुत सारी तो आपको याद होगी, तो हम इस ये हमें लाना है। So now we knew that कि म्यू की जो होती है बी बाई एच होती है, और बी जो होता है वो क्या होता है B by H. So mu में अगर हम बात करें तो एन बाई ए एम और एच का जो होगा वो ए बाई एम, ठीक है। तो अब क्या हो जाएगा, ये सॉरी ये बी का है, सिर्फ बी का, और ये है एच का। तो म्यू की अगर बात करें तो N by A M by A by M, ठीक है। तो इसको अगर हम करें तो N by A square, so N is the newton, ये जो हो गया करंट का हो गया, ठीक है। तो इसलिए हम लोग परमेबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस का, वैसे भी permeability epsilon naught and mu का, एप्सिलॉन का म्यू का आपको डायमेंशन याद रखना चाहिए। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है कि which of the following is not the characteristic of electromagnetic waves. इसमें से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की कैरेक्टरिस्टिक क्या नहीं है। Moving charges are responsible to produce electromagnetic wave. Electromagnetic wave follows the principle of superposition, सही है। Electromagnetic wave propagation does not require any material medium to travel, सही है। The electric velocity vector is the reason for the optical effects due to an electromagnetic waves. Actually, uh, moving charge are responsible to produce electromagnetic waves नहीं, accelerating charge particle, accelerating Charge particle produces electromagnetic wave. So the answer not correct पूछ रहा है, ये होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है कि given the coefficient of kinetic friction between trolley and the surface is 0.06, neglecting the mass of string, determine the acceleration of block and trolley system of given diagram along with the tension in the string. Consider g is equal to 10। इन्होंने बता दिया है कि g की वैल्यू हमें 10 रखनी है यहाँ पे। नाउ इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं? नाउ अगर हम इसको यहाँ पे ये करते हैं तो ये क्या हो जाएगा, यहाँ पे ये 30 न्यूटन यहाँ पे फोर्स लग रहा है, ऊपर में टेंशन है और ये 3 एक्सेलेरेशन से नीचे आ रहा है। नाउ तो इसको क्या लिख सकता हूँ, 30 minus T is equal to three A. Okay okay. अब यहाँ का जो ये है इसको अगर हम बात करें तो 20 G mass into gravity 20 G, और ऊपर एक नॉर्मल लगेगा, ऊपर नॉर्मल लगेगा, इधर टेंशन लगेगा और इधर फ्रिक्शन फोर्स लगेगा, ठीक है। तो T minus F K is equal to, और ये चूंकि इधर मूव कर रहा है तो ट्वेंटी ए, बीस इंटू एक्सेलेरेशन इधर भी लगेगा, तो ट्वेंटी ए। सो ये दो हमारा इक्वेशन हो गया, ठीक है। नाउ इस दोनों इक्वेशन से हमें निकालना है। नाउ एफ के की अगर बात करूं तो एफ के कैसे निकाल सकते हैं, mu N kinetic friction, so mu की वैल्यू क्या है 0.06, ठीक है, और एन की वैल्यू है 20, एन की वैल्यू 20 इंटू ग्रेविटी तो 10 रख लेते हैं, तो 200 न्यूटन। नाउ 200 तो ये कितनी हो गई, अगर बात करें तो 12 न्यूटन हमारा काइनेटिक फ्रिक्शन आया। नाउ अगर काइनेटिक फ्रिक्शन 12 न्यूटन आ गया तो अब तो हमारा काम आसान हो गया। So from 1 can we can write T minus twelve is equal to twelve twenty A, और ये क्या हो जाएगा minus T plus thirty is equal to three A, बस जस्ट रीअरेंज कर दिया है, नथिंग एल्स। नाउ इसको अगर हम सॉल्व करते हैं दोनों इक्वेशन को तो क्या कर सकते हैं, ये ऐड करेंगे तो ये हो जाएगा तीस, thirty minus twelve which is eighteen, और ट्वेंटी ए और इधर कितना है three A which is twenty three A. So acceleration की जो वैल्यू होगी वो eighteen by twenty three. So eighteen by twenty three, so I am did I am doing some mistake, twenty three और not, so it's a zero point seven nine, zero point seven eight two six है, तो हम we can consider seven seven nine metre per second square. और हम when we put the value of this in this किसी इक्वेशन में, तो t minus twelve is equal to twenty into zero point seven nine. So twenty into zero point seven nine Okay, 20 into 0.79 which is equal to 15.8 plus 12 which is equal to 27.8 around, ठीक है। सो टेंशन की वैल्यू जो होगी 27.8। So the answer is D. Hope आपको ये समझ में आया होगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन था बट अच्छा क्वेश्चन था, ठीक है। तो जिनको फ्री बॉडी डायग्राम वगैरह बनाया होगा ट्वेल्थ में, उनको ये समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि which of the following statement is incorrect correct for heat. Incorrect पूछ रहा है, ठीक है। So when two bodies are mixed total heat is equal to the sum of the heat contents of the two bodies, ये सही है। It is measured by the principle of calorimetry, ये भी सही है। Heat content of body depends on its mass, temperature and nature, ये भी सही है। नाउ कहाँ गलत है? The temperature of the two bodies are same even if their heat content are different. नहीं, ऐसा कभी हो सकता है क्या कि दोनों का टेम्परेचर सेम होगा? If the temperature of the two bodies are same even if their heat content, heat अगर दोनों में अलग अलग होगा तो टेम्परेचर दोनों का सेम कैसे हो सकता है? It's not possible. So incorrect पूछ रहा है, तो बेसिक क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि an object is placed in front of concave mirror of radius of curvature 15 centimetre at 10 centimetre 5 centimetre, determine the case among A B in which image is magnified, virtual and erect. तो ये भी क्वेश्चन अगर आपको मिरर जानते होंगे तो बहुत ही आसान है। द फर्स्ट थिंग जो मैग्निफिकेशन आपको पता होना चाहिए कि मैग्निफिकेशन क्या होता है। फॉर्मूला आपको पता होनी चाहिए सारी, ऑप्टिक्स से क्वेश्चन बहुत पूछते हैं। Minus V by U, V is the distance of image and U the distance of object. Now U की वैल्यू जो हमें दी गई है वो पहला हम कंसिडर करते हैं ए, ए बनाते हैं, A is equal to minus ten centimetre, क्योंकि place in front of concave mirror, हमने पहले पढ़ा है इसी लेक्चर में कि अगर कनकेव मिरर होगा तो यू की ये लेफ्ट में जो भी होगा वो कनकेव मिरर है, तो concave mirror left side of mirror जो भी होता है वो निगेटिव होता है। तो लेफ्ट साइड अगर है, ठीक है, तो लेफ्ट साइड में जो भी होगा वो निगेटिव होगा, तो यू की वैल्यू माइनस टेन सेंटीमीटर हो गया। नाउ एफ की वैल्यू जो होता है वो हमने पढ़ा था radius of curvature by two होता है, तो फिफ्टीन बाई टू कर देंगे, बट यहाँ माइनस हो जाएगी। क्यों माइनस होगी? बिकॉज ये भी हमने पढ़ा था कि for focal length of a concave mirror is always negative. So U की वैल्यू और ये हो गई। So now one by V plus one by minus ten is equal to two by minus fifteen. One by fifteen by two होगा तो उसको हम लोग टू बाई माइनस फिफ्टीन लिखे हैं। So when we calculate this we got v is equal to minus thirty centimetre. So minus thirty centimetre, तो इसका क्या मतलब हुआ कि रियल एंड, ठीक है, एट थर्टी सेंटीमीटर, ठीक है ना, रियल होगा और थर्टी सेंटीमीटर का होगा। ओके, सो मैग्निफिकेशन की अगर बात करें यहाँ पे तो मैग्निफिकेशन क्या हो गया, माइनस भी तो थर्टी और minus U minus ten, so it's a, तो जैसे ही ये रियल हो गया तो रियल हो गया तो बात ही ख़त्म हो गई। सो मैग्निफिकेशन की बात करें तो ये माइनस थ्री आ गया, minus three. Now minus three है, सो, uh, यहाँ पे रियल, ओके, ये मैग्निफिकेशन माइनस थ्री हो गया, इन्वर्टेज, लेकिन ये इन्वर्टेड होगा, ठीक है, इन्वर्टेड एंड माइनस थ्री है तो इन्वर्टेड हो गया एंड मैग्नीफाइड थ्री टाइम्स, ठीक है। तो यहाँ तो पता है image in which image is magnified, तो मैग्नीफाइड तो है थ्री टाइम, बट ये कह रहा है कि इन्वर्टेड है, बट हमें क्या चाहिए, real magnified virtual and erect, virtual और इरेक्ट दोनों चाहिए। तो एक तो ये पता, पता हो गई कि ये तो रियल हो गई, माइनस थर्टी सेंटीमीटर रियल, अगर थर्टी सेंटीमीटर होता तो रियल वर्चुअल लिखते हैं। सो इन्वर्टेड है बट हमें इरेक्ट चाहिए। नाउ तो ए केस तो नहीं होगा। नाउ बी केस में अगर बात करें तो कुछ नहीं, यू की वैल्यू माइनस फाइव सेंटीमीटर है, एफ की वैल्यू तो माइनस फिफ्टीन बाई टू ही है, लेकिन जब हम when we calculate this, so one by V plus one by minus five is equal to two by minus fifteen. जब हम इसको कैलकुलेट करते हैं then what we get, V की वैल्यू आता है हमें फिफ्टीन, सो प्लस फिफ्टीन सेंटीमीटर आया, that's means this is the virtual. और मैग्निफिकेशन अगर बात करें तो क्या हो जाएगा, माइनस भी तो माइनस पंद्रह और minus five, so which is three, तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव, तो पॉजिटिव हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, इरेक्ट हो गया और मैग्नीफाइड थ्री टाइम्स। तो हमसे जो पूछा जा रहा था कि वर्चुअल, इरेक्ट एंड मैग्नीफाइड, वो कौन सा केस में होगा, केस बी में, ठीक है। So this is the answer. Next question हमारा है कि identify the correct truth table for the above circuit which contains NOR gates and also the relevant logic operation performed by this circuit, NOR gates. Okay, so दोनों NOR gate है, ठीक है। सो NOR gate का क्या होता है ये आपको समझना है। सो और गेट अगर बात करें, और गेट बात करें तो क्या होता है, और गेट का आउटपुट क्या होता है। ओके, सो ये जो है नॉर, नैंड और क्या क्या है इसमें। Okay, so identify the correct truth table for the above circuit which contains NOR gates and also the relevant logic operation performed by this circuit, ठीक है। सो एंड गेट का क्या होता है, zero zero zero. Okay, so AND gate का क्या होता है, ठीक है, ओके। सो एंड गेट में जो होता है वो जीरो जीरो जीरो, ये एंड गेट का ही है, ठीक है। और गेट का क्या होता है, जीरो, ये भी और गेट का ही है NAND gate. But he is saying कि ऐसा करने पे कौन सा गेट बन रहा है। मेन ये क्वेश्चन है हमारा कि ऐसे करने पे कौन सा गेट बन रहा है। नाउ ए बी का अगर हम लोग नॉर करें तो क्या होगा, ए बी का नॉर। सो नॉर गेट अगर हमारा है तो नॉर गेट का ट्रूथ टेबल क्या होगा, पहले हम लोग ये करते हैं। तो नॉर गेट का ट्रूथ टेबल ये सही दिया हुआ है, तो नॉर गेट का ट्रूथ टेबल ये है। नाउ हमें पूछ रहा है कि यहाँ पे ये जो वाई है उसकी वहाँ पे क्या वैल्यू आएगा आउटपुट। तो अगर हम यहाँ पे आउटपुट देखें तो when we put the value of zero zero, ठीक है, तो जीरो जीरो वैल्यू अगर रखते हैं तो यहाँ पे वन, अगर हम यहाँ पे ऐसे लिखें कि वन जीरो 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 ये ऐसा आएगा। नाउ अगर हम इसमें वन वन रखेंगे तो भी क्या, तो क्या आ जाएगा जीरो, ठीक है। अगर जीरो जीरो रखेंगे तो क्या आ जाएगा वन, और जीरो वन रखेंगे तो जीरो, और वन जीरो रखेंगे फिर भी जीरो। ये अगर हम इसको, ठीक है, तो जीरो जीरो का वन, और इसका अगर नॉर हम करेंगे, नॉर का आउटपुट निकालेंगे, ठीक है, तो नॉर का आउटपुट निकालेंगे तो क्या होगा, और इसका नॉट कर दिया है इन्होंने, ठीक है, तो नॉर का नॉट अगर कर देंगे तो क्या हो जाएगा, नॉर का नॉट करेंगे तो क्या हो जाएगा, और होगा। तो इसका आंसर तो ये होना चाहिए और यही होगा आंसर, ठीक है, कि जीरो जीरो का जहाँ वन है वो बस जीरो हो जाएगा, बाकी सारे ये हो जाएंगे। बहुत ही आसान क्वेश्चन था, अगर आपको और गेट की समझदारी है तो ऐसे किया जा सकता है, ठीक है। वन जीरो हो जाएगा, zero one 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 हो जाएगा, ठीक है। तो ये कौन से में है, इसमें है, आंसर is. Next question हमारा है कि radio can tune into any station in the six megahertz to ten megahertz, find the corresponding wave length brand band. So F is equal to C by lambda, तो lambda is equal to C by F. So three into ten to the power eight by six into ten to the power six, two, so zero point five into ten to the power two which is fifty metre. Okay, और अगर हम इसको लेमडा वन हो गया, लेमडा टू इसको निकालें तो three into ten to the power eight by ten into ten to the power six, so zero point three into ten to the power two, so thirty metre, so fifty metre to thirty metre. So this is the answer. अगर आपको नॉर्मल फार्मूला याद होगा तो ये question one of the easiest question था। नेक्स्ट At what depth from surface of water the pressure will be equal to 3 times the atmospheric pressure, given that the atmospheric pressure is equal to 10 newton per centimeter square and G is equal to 9.8 meter per second square. ये करना है और so so I am going to do this. What is given here, the P atmosphere here is 10 newton per centimeter square. So can I write 10 into 10 to the power 4 newton per meter square, ठीक है। और G की वैल्यू हमारा 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है। और what we can do, so P gauge जो होगा, ठीक है, एक्चुअली क्या होता है कि P given atmosphere, what will the depth from the surface of the pressure will be equal to 3 times the atmospheric pressure, ठीक है। सो पहले तो हम लोग P बर्नौलीज इक्वेशन से निकालते हैं। क्या निकालना है हमें, रो रो जी एच की वैल्यू निकालनी है हमें, ठीक है। तो P एब्सोल्यूट, एब्सोल्यूट P जो होगा वो P एटमॉस्फेयर की pressure plus P gauge. Now he is saying that कि now P gauge should be equal to 3 times P of atmosphere. So P absolute क्या हो जाएगा, 3 time P of atmospheric pressure is equal to P of atmospheric pressure, और P गॉज क्या हो जाएगा, रो जी एच। और रो की वैल्यू जो होगी वो क्या हो जाएगी, 1000 वाटर का है तो 1000 के जी पर मीटर क्यूब, ये आपको याद भी रहना चाहिए। नाउ 3 एटमॉस्फेयर माइनस, तो ये two two pressure at atmospheric pressure is equal to rho g h. Now 2 into atmospheric pressure कितना दिया हुआ था हमें, 10 into ten to the power 4, तो बस हम सिर्फ ये लिखते हैं इज इक्वल टू रो कितनी है 1000, जी कितनी है 9.8 into h. So when we put this we got the 20.4 metre as the answer. So अगर आपको बर्नौलीज थ्योरम पता होगा तो आप ये क्वेश्चन भी आसानी से सॉल्व कर सकते थे कर सकते थे। So this is all about the, ये 30 क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया है 2021 के Shift-1 की। In next video we are going to solve the 30 question of 2021 shift 2 physics question. Okay, so thank you for watching.